चर्चा करेंगे। लीजिए, आज के हमारे सेशन का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए पूछा जा रहा है आपको, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य महिलाओं द्वारा किया जाता है? यानी कि ऐसा कौन सा नृत्य है जो महिलाओं द्वारा किया जाता है। ऑप्शन में आप दे, देखेंगे तो घेर नृत्य है, चंग नृत्य है, कच्छी घोड़ी है और चरी नृत्य है। आप कहेंगे सर <clears throat> घेर नृत्य है, घेर होली के अवसर पर, और घेर नृत्य करते हैं पुरुषों द्वारा। अच्छा, चंग नृत्य ये सेम ही है, वही गोल घेरा चंग होली के अवसर पर। कच्छी घोड़ी नृत्य केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, जबकि जो चरी नृत्य है ये महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। याद रखिएगा कौन सा, चरी नृत्य। अच्छा, चरी नृत्य विशेष तौर पर याद रखिएगा कौन से क्षेत्र का प्रसिद्ध है, तो किशनगढ़। और किशनगढ़ कहां पर है, याद रखिएगा अजमेर में। ठीक है, पहली इंपॉर्टेंट बात याद रखिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि ये जो चरी नृत्य है ये किस समाज से संबंधित है, तो याद रखिएगा गुज्जर समाज से। दूसरी बड़ी महत्वपूर्ण बात, किस समाज से संबंधित है, गुज्जर समाज से। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि सर ये जो चरी नृत्य है इसकी कोई प्रसिद्ध नृत्यांगना, तो आप कहेंगे सर इसकी जो प्रसिद्ध नृत्यांगना है वो है आपके याद रखिएगा फलकूबाई। फलकूबाई। लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो है ये एक और अच्छा सा क्वेश्चन है, वालर नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? देखिए मेरे हिसाब से पहला क्वेश्चन यदि कोई बना है तो वही है, वालर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है, ग्रासिया। दूसरा क्वेश्चन बना है तो ये बना है कि बिना वाद्य यंत्र के, बिना वाद्य यंत्र के। तीसरा यदि क्वेश्चन बनेगा तो याद रखिएगा सबसे धीमी गति से, सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य। और चौथा क्वेश्चन याद रखिएगा मेल एंड फीमेल, यानी कि महिला व पुरुष दोनों मिलकर इसे करते हैं वालर नृत्य को, स्त्री व पुरुष दोनों, याद रखिएगा। युगल नृत्य है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला है बम नृत्य जो अलवर भरतपुर में प्रसिद्ध है। यहां बम शब्द से क्या तात्पर्य है? देखिए एक नृत्य है बम नृत्य, और ये जो बम नृत्य है ये है आपके मेवात क्षेत्र का लोकप्रिय नृत्य। ये जब बम नृत्य करते हैं तो एक गीत भी गाते हैं जिसका नाम है रशिया गीत। कौन सा गीत गाते हैं? रशिया गीत। इसीलिए इस नृत्य का एक और भी नाम है बम रशिया। और यहां पर बम से मतलब है नगाड़ा। बम से मतलब क्या है? याद रखिएगा नगाड़ा। ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने डी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा। ठीक है, डी इज करेक्ट आंसर. चलिए चलिए अगला लीजिए। अगला है आपके सामने, निम्न में से कौन सा नृत्य बड़े नगाड़े की थाप के साथ किया जाता है? यानी कि ऐसा कौन सा नृत्य है जो बड़े नगाड़े की थाप के साथ किया जाता है? अब वो है आपके बम नृत्य, याद रखिएगा, क्योंकि बम सबसे तात्पर्य क्या होता है? नगाड़ा। ठीक है, अगला देखिए, प्रसिद्ध बम नृत्य राज्य के किस जिले से संबंधित है? अब वैसे देखिए ये C T ten plus two के अंदर आया क्वेश्चन। बम जो नृत्य है वो राज्य के किस जिले से संबंधित है? तो मेवात क्षेत्र है। और आप देख लीजिए इनमें से कौन सा जिला मेवात में आता है, कमेंट कर दीजिए फटाफट। मेवात क्षेत्र, ठीक है, भरतपुर, ठीक है। अगला है बम नृत्य का संबंध किस स्थान से है? वही बात है, मेवात क्षेत्र है, मेवात में तो यहाँ ऑप्शन है अलवर के अंदर, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है बम रसिया कौन से क्षेत्र का एक लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो बम नृत्य से देखिए लगभग सभी एग्जामों में क्वेश्चन आया आपके, सीटी के एग्जाम से लेकर आप देख लीजिए यहाँ ग्राम सेवक और वीडियो जैसे एग्जामों के अंदर भी ये क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। लीजिए यहां पर क्या हो जाएगा, बम रशिया है तो मेवात यानी कि अलवर भरतपुर। अगला, अगला है राई नृत्य। राई नृत्य संबंधित है जसनाती से, भील से, गुज्जर से या फिर माली समाज से। देखिए माली समाज से जो नृत्य है वो तो है आपके चरवा नृत्य। कौन सा है? चरवा नृत्य। गुज्जर समाज से है तो वो है चरी नृत्य। जसनाती संप्रदाय से है तो वो है अग्नि नृत्य। अब वैसे देखा जाए तो ऑप्शन तो बचा एक ही है। राई नृत्य का जो संबंध है वो है भील जनजाति से। राई जिसमें पात्र होते हैं बुढ़िया वगैरह, पुरिया। हम्म, चलिए, हम्म, अग्नि नृत्य करते हैं जसनाती संप्रदाय के सिद्ध लोग। चलिए अगला देखिए, अगला है गंवरी लोक नृत्य मूलतः संबंधित है ग्रासियाओं से, कालबेलियाओं से, कंजरों से या भीलों से। अभी आपके सामने क्वेश्चन आई है, तो यहां पर आप कहेंगे सर जो गंवरी लोक नृत्य है ना उनका संबंध जिससे है वो है भीलों से। ठीक है, अगला देखिए, अगला है नृत्य शैली जो ग्रासिया जनजाति से संबंधित नहीं है, यानी कि यहां पर कुछ नृत्यों के नाम दे रखे हैं और पूछा जा रहा है ऐसा कौन सा नृत्य है जो ग्रासिया जनजाति का नहीं है। तो आप कहेंगे सर वालर ग्रासिया जनजाति का है, मांदल, मांदल वैसे देखा जाए तो एक वाद्य यंत्र भी है, लेकिन मांदल ग्रासिया जनजाति का क्या है, एक नृत्य भी है। लूर भी ग्रासिया जनजाति का ही है, लेकिन देखेंगे आप ये जो गंवरी है ये भील जनजाति से है। तो कई बार इस प्रकार से भी क्वेश्चन आ जाता है, पीएसआई एग्जाम में आया, देख लीजिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, अगला है विभिन्न नृत्य रूपों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। यानी कि विभिन्न नृत्यों के रूप दे रखे हैं और निम्नलिखित कथनों पर विचार करें कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। देखिए, गिद्दड़ नृत्य शेखावटी क्षेत्र से संबंधित है, आप कहेंगे बिल्कुल सही है सर, गिद्दड़ जो नृत्य है वो शेखावटी क्षेत्र से है। कच्छी घोड़ी में नकली घोड़ों का प्रयोग सम्मिलित है, बिल्कुल। कच्छी घोड़ी नृत्य कैसे करते हैं कि कमर में लकड़ी की नकली घोड़ी बांधकर, ये भी सही है। राई और बुढ़िया जो है वो कालबेलिया नृत्य के मुख्य पात्र हैं, आप कहेंगे नहीं सर, कालबेलिया नृत्य तो चार हैं, बागड़िया है, इडोनी है, पणिहारी और संकरिया, इस प्रकार के कोई पात्र नहीं है। राई और बुढ़िया जो पात्र हैं ये आपके गंवरी लोकनाट्य में है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या है, गलत है। डी क्या कह रहा है, तेरे ताली नृत्य कामड़ जाति की महिलाओं द्वारा किया जाता, आप कहेंगे बिल्कुल सही है। यानी कि यहां पर जो ऑप्शन नंबर है वो है आपके सामने सी is incorrect, याद रखिएगा। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, चलिए लीजिए अगला, अगला है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य भीलों में लोकप्रिय है? निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य है जो भीलों के अंदर लोकप्रिय है? गीदड़ नृत्य है, चंग नृत्य है, गौरी नृत्य है या फिर ढोल नृत्य है? मेरे हिसाब से ऑप्शन से पता लग ही रहा है, कोई दिक्कत है नहीं। ठीक है, वो है आपके सामने गौरी नृत्य। अगला देख लीजिए, अगला है दक्षिणी राजस्थान की भील जनजाति का निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य है जो नाट्य रूप में भी किया जाता है? यह बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, भील जनजाति द्वारा किया जाने वाला एकमात्र ऐसा नृत्य भी है जो कि लोकनाट्य है। आप नाम पढ़ते हैं राई नृत्य के रूप में, लेकिन यही राई पात्र है किसमें? गौरी लोकनाट्य में। तो अब आप गौरी बोल दीजिए या राई, ऑप्शन नंबर जो है वो है A is a correct answer, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए ठीक है, अगला देखिए, अगला है किस लोक नृत्य में पुरिया को नृत्य का मुख्य पात्र माना जाता है? यानी कि ऐसा कौन सा लोक नृत्य है जिसके अंदर जो पुरिया है ना, पुरिया, इस पुरिया को नृत्य का मुख्य पात्र माना गया है? बताइए। चलिए बिल्कुल याद रखिएगा ऑप्शन नंबर क्या है, बी is correct answer. राई या फिर गौरी ऑप्शन में हो तो वो भी हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला है करौली जिले का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। देखिए करौली जिले का प्रसिद्ध लोक नृत्य, करौली में आपको पता हो तो देवी जिसका नाम है केला देवी, और केला देवी का जो मेला है वो भरता है आपके चैत्र शुक्ल अष्टमी को, और ये जो मेला है ये कहलाता है लखी मेला। और कई बार क्वेश्चन आता है कि केला देवी के इस लखी मेले का मुख्य आकर्षण क्या है, तो याद रखिएगा मुख्य आकर्षण जो है इस मेले का वो एक नृत्य है जिसका नाम है, याद रखिएगा, लांगुरिया नृत्य। बड़ा अच्छा, बड़ा शानदार सा क्वेश्चन आता है। तो ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा सी is a correct answer. तो करौली जिले का प्रसिद्ध यदि कोई लोक नृत्य है तो वो है लांगुरिया। अच्छा, लांगुरिया नृत्य भी है और लांगुरिया एक गीत भी है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अब देखिए अगला, अगला है लांगुरिया नृत्य किस मेले का मुख्य आकर्षण है। ये देखिए सेम वही क्वेश्चन आया आपके सामने कि लांगुरिया जो नृत्य है वो किस मेले का मुख्य आकर्षण है। मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, केला देवी माता मेला, ठीक है, करौली के अंदर। अगला देखिए, अगला है जालोर का ढोल नृत्य किस शैली में आयोजित होता है। जालोर का जो ढोल नृत्य है वो आपके किस शैली में आयोजित होता है। आप कहेंगे सर वैसे जालोर का जो ढोल नृत्य है ना, इसको प्रकाश में लाने का जो श्रेय है, प्रकाश में लाने का जो श्रेय है वो दिया गया है आपके डॉक्टर, डॉक्टर जय नारायण व्यास, ठीक है। और ढोल जिस शैली में बजता है ना वो है थाकना शैली, याद रखिएगा। कौन सी शैली है? थाकना शैली। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगला देखिए, अगला है नारों का जो स्वांग है वो प्रसिद्ध है। बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा ही शानदार सा क्वेश्चन है ये, बताइए। नारों का जो स्वांग है, आप कहेंगे सर नारों का जो स्वांग है वो प्रसिद्ध है आपके मांडल, और मांडल कहां पर है? तो आप कहेंगे सर भीलवाड़ा। कहां पर है? भीलवाड़ा के अंदर। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी इज करेक्ट आंसर। अगला देखिए, अगला है मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नहार नृत्य, यही है वो। अब इसे नहार नृत्य बोल दीजिए या इसे बोल दीजिए नारों का स्वांग बोल दीजिए। स्वांग का मतलब होता है बहरूप या कला, किसी ऐतिहासिक घटना के किसी महापुरुष की वैसी वैसी वेशभूषा धारण करना, स्वांग और बहरूपिया। पहले गांव में आता ना बहरूपिया आता, चलो कोरोना के बाद में तो अब कम हो गए, लेकिन उससे पहले था। तो नहार या नारों का जो स्वांग है ये कहाँ का प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा ये मांडल, और मांडल कहाँ है? याद रखिएगा भीलवाड़ा। ये स्थान थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि चलो यहां पर तो पहला ऑप्शन मांडल है, दूसरा चोमू है। यदि यहां पर दूसरा ऑप्शन मांडलगढ़ आ जाता ना तो फिर कंफ्यूज हो जाता, ठीक है, इसलिए ध्यान रखना। हालांकि दोनों ही स्थान भीलवाड़ा में है, लेकिन दोनों अलग अलग है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा मांडल, ठीक है। चलिए अगला, अगला है बिंदोरी कहां का प्रमुख लोक नृत्य है? बिंदोरी, बिंदोरी जो कि एक क्षेत्र विशेष में किया जाने वाला नृत्य है, और कौन से क्षेत्र का है ये? तो याद रखिएगा झालावाड़, ठीक है, झालावाड़। ऑप्शन नंबर है डी। अगला देखिए, अगला है घुड़ला नामक नृत्य शैली का संबंध निम्न में से राजस्थान के किस शहर में है? घुड़ला नामक नृत्य शैली। अब देखिए ये घुड़ला नृत्य की बात कर लीजिए, घुड़ला महोत्सव की बात कर लीजिए, या फिर घुड़ला गीत की बात कर लीजिए, ये सारी सारी जो बातें हैं वो एक ही प्रकार के उत्सव से संबंधित है, और ये उत्सव जहां होता है वो है आपके जोधपुर, ठीक है। अब घुड़ला नृत्य पूछे, घुड़ला गीत पूछे या घुड़ला महोत्सव पूछे, याद रखिएगा जोधपुर। कौन सा राइट आंसर है? राइट आंसर है आपके सामने जोधपुर, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है बताइए। भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर, दो बातें देखिए, भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर कौन सी लोक देवी का चित्र बनाते हैं? तो याद रखिएगा भराड़ी देवी, इसीलिए भराड़ी देवी को भीलों के विवाह की देवी कहते हैं। एक कौन सा नृत्य करते हैं ये विवाह के अवसर पर? तो याद रखिएगा घुटनों के बल बैठकर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? हाथी मन्ना नृत्य। ऑप्शन नंबर है आपके सामने डी is correct answer. ठीक है, हाथी मन्ना। अगला देखिए, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक नृत्य शहरिया जनजाति द्वारा नहीं किया जाता है? बिछुआ, झेला, दीवचक्री और शिकारी। पूछा जा रहा है सहरिया जनजाति द्वारा नहीं किया जाता है कौन सा नृत्य बताइए। Very very important. बिछुआ आप कहेंगे सर शहरिया है, झेला और शिकारी, लेकिन आप देखेंगे कि दीवचक्री जो नृत्य है, हाँ नहीं नहीं ये तो इन्हीं का है, शिकारी नृत्य है ना इन्हीं का है, शिकार नृत्य भीलों का है, शिकारी नृत्य शहरिया जनजाति का है, शिकारी, शिकार भीलों का है। ठीक है, और ये जो दीव चक्री है ये भी भील जनजाति से संबंधित है। ठीक है, अब यहां पर बताइए, ये भी एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बताइए शिकार नृत्य निम्न में से किस जनजाति से संबंधित है? Very very important. देखिए एक है शिकारी नृत्य, एक यहां पर है, एक शिकारी है और एक शिकार है। बताइए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
तो याद रखिएगा ये दो अलग अलग नृत्य हैं। शिकारी जो नृत्य है ये तो शहरिया जनजाति से संबंधित है और शिकार नृत्य जो है ये भील जनजाति से संबंधित है। अक्सर आप पढ़ते ही हैं, बट यहां ऑप्शन में नहीं है, रिट मेंस एग्जाम में नहीं है, लेकिन इसका राइट आंसर जो माना एग्जाम ने वो माना आपके शहरिया। ठीक है, लेकिन आप जब पढ़ते हैं तो ये दो अलग अलग नृत्य पढ़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। चलिए ठीक है, हाँ चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है आपके सामने, सुमेलित कीजिए, जहां पर एक तरफ कुछ नृत्य हैं और सामने उसी नृत्य से संबंधित जाति है। ठीक है, देखिए चरी नृत्य आप कहेंगे सर ये गुज्जर समाज से है, रणबाजा या रतवई नृत्य मेव जाति से है, संकरिया नृत्य आप कहेंगे सर ये तो कालबेलियाओं का प्रेम कथाओं पर आधारित नृत्य है। फिर है चक्री नृत्य, आप कहेंगे सर कंजर जाति से। मिलान कर दीजिए पूर्णतः। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, सही युग्मों को सुमेलित कीजिए। यहां पर भी यही पूछा जा रहा है कि कौन सा नृत्य कौन सी जाति विशेष से संबंधित है। आप कहेंगे सर वालर नृत्य ग्रासिया है, तहरे ताली कामड़ है, इडोनी, इडोली नहीं इडोनी कालबेलिया है और नेजा भील से है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कौन सा कूट सुमेलित नहीं है। ऐसा कौन सा है जो कि कूट सुमेलित नहीं है। देखिए राई नृत्य सामने दे रखा है भील, वालर सामने दे रखा है ग्रासिया, पणिहारी सामने दे रखा है नृत्य डामोर जनजाति। आप कहेंगे नहीं सर, ये जो पणिहारी है ये कालबेलिया जाति से ही संबंधित है। किससे संबंधित है? याद रखिएगा कालबेलिया। अगला देखिए, अगला एक तरफ नृत्य है और एक तरफ वही जाति विशेष से संबंधित बताना है। राई नृत्य आप कहेंगे सर मिलान कर दीजिए भीलों से, मांदल ग्रासियाओं से, चरी है गुज्जर से और तहरे ताली है आपके कामड़ जाति से। ठीक है, बताइए कौन सा राइट आंसर होगा इनमें से।
चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है वही एक बार, एक तरफ आपके समुदाय है और एक तरफ लोक नृत्य। ग्रासिया जनजाति का इनमें से कौन सा है? गंवरी है, सांग है, चरी है या मांदल है? आप कहेंगे मांदल है सर। गुज्जर जनजाति का इनमें से कौन सा है? आप कहेंगे सर चरी नृत्य है। भिल्लों का कौन सा है? गंवरी। शहरियाओं का कौन सा है? सांग। बस कर दीजिए मिलान। ठीक है, लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? बम सामने दे रखा है भरतपुर, गिद्दड़ सामने दे रखा है शेखावटी, गेर सामने दे रखा है मेवात। आप कहेंगे नहीं सर, गेर जो है वो मेवाड़, घेर नृत्य कहाँ का है? मेवाड़ का। यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी। ठीक है, चलिए अगला देखिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सूची ए का सूची दो से मिलान करना है। ढोल नृत्य अभी हम पढ़ के आए हैं जस्ट, जालोर। बम नृत्य आप कहेंगे सर मेवात, और फिर ये रायण नृत्य आपके वागड़ क्षेत्र। तो आप कहेंगे सर ढोल, जालोर, बम, अलवर और इधर ये रायण। ठीक है, डूंगरपुर और बांस।